माश्रा, महिश्यत, मीडिया, मसहल, कॉर्मा जब हमारी बालेदेन घर से बाहर जाया करते थे हम बच्चों को छोड़ कर घर पर तो उन्हें ये मालूम होता था कि हम तो जा रहे हैं लेकिन पीछे तरभियत करने के लिए पीटी भी मौझू है एक्जाट्ली तो आपको रेडियो प्रेडियो में काम करते हुए और इतने अच्छे आप FM 101 से जो प्रोग्राम करें आपको एक फखर क्योंकि वह भी गभर्ण का योगिया ना चुकि वह इससा है रेडियो पाकिस्तान तो एक फखर एक प्राइड मैसूस होता है कि आप अच्छे मीडियम के साथ काम कर रहे हैं अलहाद लिल्या रेडियो पाकिस्ता कराची से वाबस्ता होकर डॉक्टर साइब मुझे एक शनाक्त मिली है और यह वो शनाक्त थे कि जब इसका मैं इजहार करता हूं तो मेरे शाने में खासे चोड़े महसूस करता हूं मुझे याद है कि मैंने जब पहला प्रोग्राम किया था सतरवे फ्लॉर पर हमारा फ्लॉर से वफफे के दोरान नीचे बुलाया गया लिप्ट से में नीचे आया मैं संजह कि शाएब तारीफी कल्यबात से नमाजा जाएगा और यहां कुछ सुन रहा होगा लिकिन वहां मौझे जो अमली के अफराद मुझे थे मैं अज़ निगा थे लोगों को फ़्यां अच्छा अज़र आप से एक आखरी सवाल ये करना है कि अब हालात बड़ी तेजी से बदल रहे नहीं बदलते हुए नजर आ रहे हैं बिलखुस सिंद को मुझे लगता है किसी ने मौडल बना करिया चार पांच वो जो हमारे क्लिप आप देखेंगे जो इनकलाब के हवाल से हैं तो ये तो नहीं पता चल रहा कि कौन फरिष्टा है इसके पीछे कोई रूहानी हस्तियां है कौन है तो चुक्छे हमारे हां तो एक वतीरा बन गया कि जब कोई बुरी चीज हो रही हो तो हम कहते हैं ये तो फौज ने कर दी हमारे सियासदान और हमारे दूसरे बिज बच्चों के कानों को उनकी समातों को और बसारतों को ये देखने और सुने की आदत पड़ गई है कि मुल्क में जितनी बुराई हो रही है ये कर्टिसी ओफ इमरान खान अलसो अभी पिछले उसमें जो पिछले आट महीने में हुआ है फौज को बहुत डेमिज करने की से बनी है ये भी अल्ला का कोई मौजजा नजर आता है तो आप देखिएगा सिफ नौर्कॉटिक्स नहीं वैपन इलीगल वैपन चुकि हमने इसलामबाद में अपने एक मीडिया के साथी से पूछा था कि हमारे ये शुरू हुआ है क्या पता तो करें ये आपके पिंडी बले तो नहीं है ये लेगे नहीं मुझे नहीं पता कौन है लेकिन कोई है कोई है कोई है कोई है कोई तो है जो पाकिस्तान का निजाम हस्ती चला रहा है तो अब वहभी तो हम तहकी के मरहले में हैं कि ये है कौन जो ये काम करा रहा है और अल्ला जो भी अल्ला उसकों वो दोबारा अपनी पूरी आब अताप से, अगर आपको याद हो आप रेडियो पुराने देखेंगे, आर्काइब उसका, तो आप फौजी भाईयों के लिए प्रोगैम होता था, मैं अपनी मेट्रिक की छुटियों में मुझे याद है मैंने वो दस प्रोगैम किये, फौज अपने ड्रामे के हमें कुछ हिससे सुना दीजिये, आउडियो, स्टूडियो नमबर 9 के और एक प्रोगैम होता था था हामिद अली, हामिद मिया के हाँ, मुफ्त का जगड़ा, चीक है, इस तरह के प्रोगैमों की फर्माईशे आती थी कि हमें वो सुना दीजिये, हमारे वाले देन बताते थे, जवान, महाज़ों पर खड़े हुए, चीक है, तो वो हमने भी किया, वो तक्रिक कमो बेश रेडियो टीवी से वाबस्ता, सारे लोगों ने, वो और हामिद मिया के हाँ, सब ही ने किया है, चीक है, तो मुझे आज भी फकर होता है, कि हम दोनों गर् मेडिया से भी बत्तर हो चुका है, जो हमारा में स्ट्रीम मेडिया, कॉर्परेट सेक्टर का टीवी है, जो प्राइबट चैनल्स है, और अब अब अल, उससे कहीं ज्यादा खराब जो ही सोशल मेडिया पर जो कुछ हो रहा है, तो मुझे हमारे जो साती है मेडिया के इसला आज़ब आज़ादी जो है, वो बुरी चीज तो है नए, तो पजाते ह苦으 एक जिम्मदारी है, आज़ादी तो जैबाता है कि अज़ादी के बीदारी ज THEM को बाया जा-ज़ापMar लेकिन हमारे मीडिया ने तो बेल अगामी को अजादी सोशल मीडिया ने अबावी सता पर जिस तरह से जहना को डी बॉरिलाइस किया है वो दुख उससे हमारा सीना इस हद तक घाल हो चुका है कि हम बस किसी मसीहा के इंतजार में कि कोई आए मुझे तो लगता है आच चुका है कोई मसीहा है जो ये सारी डोरें उसने अपने हाथ में रखनी है सामने नहीं आ रहा है लेकिन उसका काम नजर आ रहा है लेकि जड़ सब आपकी यहां हाजर होने से पहले मैंने आप पर कुछ हम पर किया एक साल तक सिर्फ इस जुस्तुजू में रहे कि आप तक कैसे पहुंचा जाए टारीफ जो है मुझे खुषी के साथ सथ हैरत ज्यादा होरी जूकिए मुझसे तो लोग बहट खफा रहते है अपने भी खफा मुझसे बेगाने भी है नाख बहुंच में जहरे हलाह कि तुभी चाहना सका तारीफ एक रहा है तो तबियत पर नागवार गुज़र जाए बस उस खौब से मैं खामश हूँ जी जी परमाई आपको आप नाराजी आप में ना आ जाए मेरी हमाले से के अजर ने गुस्ताखी किये अगर जान की अमान पाहूं तो मैं कुछ अर्स करना चाहता हूँ कि क्योंकि आपके बारे में मुझे ये बताया गया था कि सदाफत का बरमला इजहार वीविर्स डॉक्टर साहिबा की फितरत का खासा है तो उससे होसला पाकर बनी हिम्मत की जुरत की आपको रापता किया और आज आपके हुजर में हाजर हुआ हूँ कि डॉक्टर साहिबा कुच सबालात मेरे zhN में हैं और मेरे जहन में नहीं बलके जो मेरा हलका एहवाब है उनों नहीं भी मुझे कहा था क्यूँ भी अगर आपके मुलाकात हो तो कुछ चीज़ें हमारे जहरें में हैं क्योंकि हमने बहुत कम शायद दुनिया में ऐसा देखा गया है जिस तरह से आप भी बागी के साथ बत्त को फरमाती है और सच को भी एक तरीके से पेश किया जाता है लेकिन आप सच को उसकी असल शकल में आप आप फरमाती हैं कि है और उसको आप बिलकुल भी किसे रैपर पे लेपेट कर नहीं लाती है उसको उसके अपनी असल शकल में लेकर आजाती हैं लेकि कुछ एक तलाफात जहन में हैं मेरे भी जहन में हैं अब आप सवाल करेंगे जैड़ी अब मैं आज आपकी महजबान नहीं हुए मैंने दिजबानी फर्माई है जिसमें मैं आपका मेहमाद हूँ तो उससे होसला बाकर मज़े ही महसुस हो रहा है कि मैं तो आप सी दर खास कर वेठी हूँ कि तवियत इस बात की मुझासी है कि जो मेरे दिल में सवालात आपके आवाले से हैं और जो मेरे दोस्तों ने अहबाबों और कुछ दूसरे आदबी हालकों के लोगों नहीं कहा कि डॉक्टर नसरीन साहिबा अपने जो प्रोग्राम करती है वो बहुत डेंजरस प्रोग्राम होता है बहुत ही खतरनाग प्रोग्राम होता है पॉर दो फर्स टाम किसी ने कहा मुझे आपने फ़ला प्रोग्राम दे तो जहन थोड़ा हिलकर रह गया, जहन में कोई सवालात पैदा हुए, लेकिन किसी से कोई सवाल किया जाए तो गुसाखी में शुमार होता है, तो मैं इसलिए मैंने कोशिश कभी नहीं की, लेकिन आज अल्ला ने आपके रूबरू होने का एजाद अता फरमाया है, तो आप क कि जानिब से ही जो जो शबखत से आपने नवाजा, उससे हुचला बागर में आप से बुदारिश करना चाहता था कि क्या ये मुम्किन है, क्योंकि मेरा तालग तो मैंने पेटीवी भी किया है, स्टेज पर कॉम्टेरिंग भी करता हूँ, रेडियो पाकिसान वर्मन कराज मैं समयता हूँ कि इंसानियत के बहतरीन खिद्मत फर्मा रहे हैं तो जब वहां पर हुआ तो मैंने वहां आपको सुना, मुझे ही आपको स्टेज पर बलाने का अजाज हासिल हुआ, तो मैं कुछ सहमा सहमा साथ था कि ये तो वही डोक्टर नसरीन साहिबा है, मैंने का कि अब ये शुरू हो, अब ये बड़ी तलखी के साथ बाते करेंगी, लेकि जिस शवक्त के साथ आपने मौज़ो को समेटा है, तो मेरा होसला बड़ा हो, मैंने का कि नहीं मैंने आपकी देलिस पर खादम रखना है, फिर महबत के साथ आपने मझे वैलकम का, तो आज हाज हा कि आपके जाने से इजाज़त होगी है, जो कॉमेंट्स आते हैं, मैं तो उनको भी वैलकम करती हूं, बड़ी कई दफ़ा बड़ी तलख जबान इस्तामाल खास और पर अर्शर शरीफ सहाब के कटल के हवाले से, मैंने दो क्लिप किये, तो बहुत ही अजीब गरीब कॉमें साए, और मुझे बड़ी तकलीफ तो हुई, लेकिन मैं चाहती थी कि नहीं, हमें भी कई दफ़ा कुछ चीजों पर एतराज होता है, तो जो हमारा हक है, वही हक इनको भी दिया जाए, यह पता नहीं, अल्ला ने शयद आपको भेज़ दिया कि आपको करना चाहते हैं, मगर क्या हम इसी प्रोग्राम में सब खत्म करतेंगे, अगर अगर आपसा कुछ जी कि आप एजदत अता फरमाईगा, कि वीवर्स आज आप सब को अपने साथ शामिल करके, मैं डॉक्टर साहिबास से ये गुजारिश करूंगा, कि जो सवालात मेरे दिल و जहर में मौजूद है और जो मैं लोगों की जाने पसे लेकर आया हूँ, कुछ तल्ख सवाल हैं आप नाराज तो नहीं होगी नहीं, सवाल ही पैदा नहीं होता, आपको मैं जो सच बोलने की हिम्मत करें उसको सच सुनने की हिम्मत भी होनी चाहिए, देखिए मैं आपके प्रोग्राम से फिर, अ सबसे बड़ी खुबी आपकी या है, लिसनेर्स के चोटे से चोटे वी या जिजनर्स के चोटे से चोटा भी वी जो करा चाहता हूं, कहता ह families…… या कोई भी छोटा सी छोटा अगर चैनल होता है तो कहा जाता है सो बार कहा जाता है, कॉंटेंट छोटा पढ़ जाता है सो बार कहा जाता है कि हमारे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए आप कभी नहीं कहते कि अबरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए मैंने कभी नहीं का चुकि मेरा हक नहीं है कि अगर मेरे पास कॉलिटी नहीं है, मेरिट नहीं है, तो मैं जबरदस्ती लोगों को मजबूर करूँ इस बात पर कि वो मुझे जरूर सुनें और जरूर देखें, अगर वो देखने वाले जो हैं ये खुद बखुद दो साल में, अलहमदोलिल्ला, ये मैं तो इसको बहुत बड़ी काम्याबी कह सकती हूँ, कि मेरे वो टार्गेटड जो ओडियंस थे, मैं उन तक पहुच चुकी हूँ, और पूरे 22 करोड, 23 करोड, 25 सुना करोड अबाबादी हुचुकी है, बेर ओफ स्टेटिस्टिक्स तो कभी सही दे तो मैं अपनी बात जहां पहुचाना चाहती हूँ, अललह का शुकर है, वो पहुच चुकी है उन तक और फिर अपने दूसरे किसी फैमिली फ्रेंड को कह दियते हैं, भई, अगर बच्चों को फैमिली चैनल दिखाना है तो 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 बस अब आपके सवाल, मेरे खाल है, तो अखरी बात है, तमाम वीवर्स को गवा बनागर और यहां जो स्टाफ मौझूदी भीवर्स तब को मौझूदी में आपसा रिक्वेस करता हैं, आई देज प्रोग्यम होगा तो मैं चैनल 5 जो है आपका, जिसमें पाश मौझवाद को आपका पाश्च पाश्ड़ मीडिया है, मजभ ए अबर बहुता है तो पिर आज मौझे इम पाइफ चैनल से अधर जान बतोर मेजबान, आपकी खित्मत में हाजर होकर जो भी मेरे दिल जहन में और अवाग के दिल जहन में से जाहे वह कितने ही तल्ग तरीन हो तो मैं एक तो है कि यह कि है इस जान की आमान के साथ के अपने पाओं पर चल कर घर जाओंगा तब तरीप सवालों के बाद आप मुझे मैजबानी अटा फर्मा रही हैं फिर इसके देखें मेरी कुछ मजबूरियां हैं और वो फिनेंशल कंस्टेंट जिसको आप कहते हैं मैं एक पैंशनर हूँ अगर आप मेरे बारे में सब कुछ जानी चुके तो यूभी पता हुआ कि I am a retired civil servant यस आई नगजाए तो एक pensioner हूँ और वो pension से भी और कुछ अपनी savings और मेरे वालिद की जो pension मेरी वालदा की थी वो national savings चे वो पैसे आते हैं तो मेरी बच्ची परड़े ये बाहर वो सब उस पे खर्च हो जाते हैं तो मैं आपको जो रेडियो पाकिस्तान और FM 101 आपको पेमिंट्स करते हैं गालेबन अपरेल तक तो मैं आपको पेमिंट्स नहीं कर सकूंगी कोई भी मैं बड़ी मुश्किल से अपने प्रड्यूसर की त्रोडूर की तरवा निकाल पाती हूं अपने टक्निकल स्टाफ तो कोई एसु रही है मुझे मेरे सवाब कमाने के लिए थे आहें मुझे मेरे सवालों के ज़वाब मिल जाए मेरे इक ही तिल को तस्कीन मिल जाए तो देखते हैं आप किस तरह की मेजबानी करते हैं और कितनी बचाड होती है तल्ख सवालों की जनाब इजाज़त दीजे ये इसलिए किया कि मैं रेडियो और पी टीवी की बहुत इज़त करती हूँ और मुझे अपने आप पर ये गव होता है कि मैं एक अच्छे मीडियम से लोगों को बलाकर और ये सपोर्टिंग आर्टिस्ट कितनी बड़ी फोर्स कितना पावरफुल इनका रोल होता है किसी अच्छे ड्रामे किसी अच्छे प्रोगैम को तो वो मैं चाहती हूँ कि हम जैसे हमने इसमाली तारह पर भी हमने कि है जेब शेहनास को मैं भी बिलवाने वाली हूँ बहुत बहुत शुक्रिया आपके तश्रीफ लाने का और बहुत खुशी होगी, मैं देखूँगी कि कोई मुझ से भी पूचने वाले पैदा हो गए है लेकिन ये बात भी तेया हो चुगी कि सवालात आप गुस्ताखी में शुबार देगी है हरगिज नहीं करूँगी, जितने मर्जी तल्ख सवालात हो क्योंकि मैं कोई मेंस्ट्रीम मीडिया पर तो नहीं बैटी हूँ ना जहां आपस में लड़ाते हैं मुर्गों को और वो मेजबान मज़े ले रहा होता है खबीज सी मुस्कुराइट उसके चेहरे पे होती है और वो सियास्टदानों को और दूसरे लोगों को लड़ाने का काम कर रहा होता है तो मैं ये कभी नहीं करूँगी, आपको मेरी बरदाश्ट और मेरे सबर के बारे में शैद अंदाजा हो जाएगा तो लेट्स ट्राइए इंशालला फ्राइडे को आपसे मुलाकात हो रही है तो फिर आपकी इज़स से मैं बीवर्स से मखातिब हो जाऊँ बिल्कुल हो जाइए पिर इंशालला आइदा परोग्राम में बहुस्त में आपका में अधरजान कहकर मैं कि आपका मैंजबान अधर जाना के लिए प्रोग्राम में चैनल M5 से हाजरी देगा और डॉक्टर साहिबा के रूमरू होने का एजास हासिल करते हुए आपके जानिक से मौसुर्फ होने वाले और अपने दिलो जहन में जनम लेने वाले वो तल्ख तरीन सवाला जो इससे पहले कभी आपने टेलिविजन पर ये किसी भी चैनल पर नहीं देखिया होंगे वो डॉक्टर साहिबा के सामें रखे जाएंगे इस गारंटी के साथ के डॉक्टर साहिबा ने फर्माया कि जान की अबार मुझे दे रखी है जनाब सुन लिया आपने तो अगले प्रोगैम के लिए तयार रहिए कि टॉक्ट शोस कैसे होते हैं कैसे होने चाहिए वो इश्यूस बेस्ट होने चाहिए और एक खिदमत में आपकी और अर्स कर दूए कि यह जो आप देख रहे हैं न रोजआख अर्वाई दूए और जी यू और जितने बड़े बड़े एंट जोड़े डोस्त करूपकर तो मैं उनको डेकती हों तो मुझे आट्पी होती है कि पहला प्रोगैम पृ-टि वी से मैंने किया था चौथा सतून के नाम से, वो मेरे यूटीव पर पढ़ा है, जो चार किस्तों में फिर बुन नश्ट हुआ था, ये एक हफ़ते बाद जब सुप्रीम कोर्ट पर अटेक हुआ था, मौजूदा जो हमारे शहबाद शरीफ सहाब की पार्टी है, इन्हों ने अटेक कर रहा है थ था, और उस अटेक के बाद थ्रिल, उस वक्षाम के अख़बारात जहें बहुत थ्रिल क्रियेट किया करते थे, तो उस हवाले से मैंने एक प्रोगैम मुझे रिक्विस्ट की किसी ने वहाँ से, तो मैंने वो प्रोगैम तरतीब दिया, और एक प्राइविट स्टूडियो मुम्ताज मिर्जा स्टूडियो में उसको रिकॉर्ड किया, और एकराम सेगल साब की कंपनी ने उसको फाइनेंस किया, और इस तरह हमने वो पहला प्रोगैम था, लेकिन अब जो कुछ हो रहा है, अल्ला माफी दे, उस तरह के टॉक शोस की हमारी समातों और बसारतों को अल्ला मुबश्यम, तो वो कामरान, शाहिद, कुद्सी, आप जितने एंकर्स हैं, मैं अब नहीं जाती, 2018 के बाद से मैं, कोई बुलाए भी तुम्हें नहीं जाती, किसी टॉक शो के, जी अच्छा, तो इंशाल्ला होती है, आपसे मुलकात, खुदा,